Good morning friends, कैसे हैं आप लोग? तो bindass rekha के ब्लॉग में आपका स्वागत है। सुबह का शुरुआत हो गया और काफ़ी काम को हम प्रोसेस में लगा दिए हैं। और इधर तो आपको पता ही है कि मेरा पूरा सप्ताह रजरप्पा गए थे घूमने के लिए। बाबा धाम भी हम बुधवार सोमवार को रजरप्पा गए थे, बुधवार को बाबा धाम गए थे घूमने के लिए। इसी बीच में वीडियो वगैरह भी हम बहुत सारा शूट भी हुआ है और घर में काम भी है, क्योंकि मेरे भाई का है ना, जो मेरे छोटे वाला भाई यहाँ रहता है, उसका साला आया थे, यानी कि उनकी वाइफ का भाई भाभी लोग आया हुआ था, इसलिए इस बार इतना हम लोग का पूरा सप्ताह बिजी गया। उसके बाद हम, मेरा तो अच्छा आया कि बाबा धाम में हम नहा भी लिए, क्योंकि मेरा बृहस्पतिवार को जितिया जो होता है ना, बेटा बेटी के लिए जो किया जाता है व्रत, तो उसमें नहाना धोआने के लिए तो मेरा अच्छा रहा। बृहस्पति बुधवार को हम वहाँ नहा लिए, तो बृहस्पतिवार को हम लोग का नहा खा था, तो उसमें हम लोग मरुआ का आटा का रोटी साग वगैरह सब खाए। और बारिश भी, पता नहीं वो लोग इस बार आए ना, उनके मेरे भाई के जो साला थे उनकी बीबी, सो इस बार आए ना तो इतना बारिश आ, सही में वो लोग शुक्रवार को यहाँ से चले गए हैं तो बारिश उरिश सब खत्म हो गया है। और कल हम लोग का इस बार का जो है ना पूरा जो बृहस्पतिवार को हम लोग नहा खा किए हैं, शुक्रवार को हम लोग को छः बजे सुबह से आज सैटरडे का दस बज के इक्कीस मिनट पे हम लोग का पारण हुआ है। इतना बाप रे, पहली बार जब से मैं ऑपरेशन कराई थी ना, और ऑपरेशन कराए थे इसलिए ही हम बाबा धाम घूमने के लिए गए थे। हम भी सोचे कि चलो, क्योंकि बाबा धाम जाने से पहले मैं गई थी तो मेरा ऑपरेशन के बारे में पता चला, गोल ब्लाडर में पत्थर है, उसके बाद ऑपरेशन करा लिए हम। उसके बाद गए नहीं थे तो चलिए हम सोचे कि चलो हम भी ऐसे चल ही जाते हैं, दर्शन वगैरह कर लिए तो काफ़ी ही अच्छा लगा। और जितिया भी एकदम हम लोग का तो निर्जला व्रत होता है, तो उसमें इतना अच्छा से सहे ना, तो एकदम आज तो दस बज के इक्कीस मिनट पारन था, इतना अच्छा भी लगा। लेकिन इस बार है ना, भगवान भोले बाबा की कृपा से पता नहीं चला ना, तो मैं इसे फास्टिंग में साल में एक ही वो व्रत ही करती हूँ, बाकी कोई व्रत मेरे से फास्टिंग वाला पर्व होता ही नहीं है। लेकिन बहुत अच्छे से हो गया, मेरा मन भी ऐसे एकदम लगा हुआ रहा कि हाँ व्रत भी हो गया। कल शाम में अपनी गए थे मंदिर भी गए, उसके बाद हम लोग ऐसे अपना दोस्त से मिले भी, वहाँ कथा उथा भी जितिया का हम लोग सुन लिए, उसके बाद घर आ गए थे। तो इस बार का बहुत अच्छा रहा, वो लोग को भी बहुत अच्छा लगा हम लोग के साथ घूमने उमने में। और उनसे तो मेरा काफ़ी, हम लोग में, हम लोग के कास्ट में थोड़ा सा ये होता है ना कि अपने ही पास पास में हम लोग का शादी हुआ हुआ है, तो वो लड़की मेरे मम्मी के घर से है ना, हमें हम उसकी मासी लगेंगे और यहाँ के रिलेशन से हम उसकी दीदी हो जाते हैं। तो बहुत हम लोग का घूम घूम का रिश्ता है। लेकिन वो काफ़ी ही अच्छी थी, बहुत अच्छे स्वभाव की थी। उसकी जो बेटी थी ना, वो भी बहुत छोटी, दो साल की थी, लेकिन खूब बोलने में तेज़ तरार भी थी। तो घर का काम भी हम करते थे, लेकिन इधर मैं घर में तो आपको पता ही है, इतना सीपेज हम बुलाए थे उन लोग को बृहस्पतिवार को खाने पे, इतना हमको मुझे बुरा भी लग रहा था ना, क्योंकि मेरे पूरे घर में बहुत ज़्यादा सीपेज पकड़े हुआ था, हमको अच्छा नहीं लग रहा था कि वो लोग आएंगे तो क्या सोचेंगे। लेकिन फिर भी क्या कर सकते हैं, अब आए हुए हैं तो हम लोग नहीं बुलाते। हम लोग में ऐसे अगर किसी के घर गेस्ट आया तो हम लोग एक दूसरे के गेस्ट को बुलाते हैं, खाना खिलाते हैं और ऐसे कपड़ा वगैरह भी खरीद के उनको दिया। पता नहीं उनको साड़ी खरीद के हम दिए, उनके बाबू को भी कपड़ा दिया। अब अच्छा लगा कि नहीं लगा, मैं पूछी तो वो बोली कि नहीं नहीं बहुत अच्छा लगा, सब चीज़ हम लोग खरीद के दे दिए।
और फास्टिंग का पूजा वूजा भी हम लोग अच्छे से किए थे। बाबा धाम में बहुत ही अच्छा लगा। पहली बार इस बार भादों में, हम सब कहते हैं ना कि सावन में ही भीड़ होता नहीं, लेकिन भादों के टाइम में भी बहुत ज़्यादा भीड़ था बाबा धाम में। इतना हम लोग इंजॉय पूरा किए हैं, बहुत ही अच्छा लगा। क्योंकि मेरे भाई भाभी का जो मन्नत था ना, माना हुआ था कि वो लोग का वहाँ गठबंधन करा के दर्शन कराना था, तो उसी वजह से चलिए हम लोग भी सोचे कि वहाँ जाएंगे। और jitiya vrat में हम लोग को तो ये था, क्या था ना, झिंगनी का पत्ता उत्ता का ज़रूरी था, तो वो हम लोग को मिल नहीं रहा था। लेकिन क्योंकि हम लोग को तीन दिन चढ़ाना होता है, नहा खा के दिन भी चढ़ाना रहता है, फिर भोरवा में हम लोग जो सरगही के थे उस दिन भी। तो इस बार बहुत दूर दूर से इधर उधर से ढूंढ ढूंढ के लाए, जितिया वाला पत्ता जो होता है झिंगनी का, वो ढूंढ के लाए। तो उसके बाद हम लोग ऐसे पूजा वूजा किए हैं। और मेरी बेटी है ना, आज सुबह में बहुत खाना बनाई, बहुत खाना बनाई। मेरी बेटी ऐसे मुझे बहुत प्यार करती है। तो फास्टिंग था तो मैं करती क्या, तो वही हम लोग में उस तरह से चढ़ाया जाता है, केराव खीरा वगैरह चढ़ाया जाता है। और मेरी बेटी मेरे लिए चावल दाल पकौड़ा वगैरह सब कुछ बनाई थी, बहुत अच्छा खाना टेस्टी वगैरह भी बनाई थी। मुझे खाने में भी बहुत अच्छा लगा। साग भी बनाई थी। तो हम पूजा वूजा भी किए हैं, खाना उना भी खा लिए हैं। इतना अच्छे से सब कुछ हुआ कि मत पूछिए। इस सप्ताह पूरे इंजॉय भरा हम लोग का रहा। और आप लोग को भी दिखाए ही थे हम अपने ब्लॉग में कि बाबा धाम भी गए थे, रजरप्पा हम गए थे, लेकिन वहाँ का वीडियो हम शूट नहीं किए थे क्योंकि हम फ़ोन लेके गए थे, लेकिन मेरा फ़ोन जो है ना मेरे गाड़ी में ही छूट गया था। तो फिर हम जब लाइन में लग गए तो हमको पता याद आया कि हमको पूजा का रजरप्पा का भी वीडियो शूट करना है, लेकिन हम नहीं कर पाए। हो सकता है कि हम नेक्स्ट बार जब जाएंगे तो वहाँ का वीडियो शूट कर पाएंगे। और सुबह सुबह जब हम पूजा कर रहे थे तो पता चला कि फूलबत्ती नहीं था, यानी कि दिया जलाने के लिए फूलबत्ती नहीं था, फिर अगरबत्ती भी नहीं था। तो मैं अपने बाबू को बोली तो जल्दी जल्दी जाने लगा। तो क्या आप लोग भी घर में इसी तरह से पूजा होता है? हम लोग में है ना इसी तरह से दरवाज़ा का जो कोना वोना होता है ना, वहीं पे बैठ के पूजा किया जाता है। वो मेरी सासू माँ जैसे करती थी वैसे ही मैं भी यहाँ करती हूँ। वो गाँव में की हैं, हम यहाँ पे किए हैं। तो देखें कि अच्छे से तो मेरा भगवान जी पूजा वूजा पार घाट लगवा दिए, कुछ दिक्कत उक्कत हुआ नहीं। और आज भी है तो खाना वाना खाया, लेकिन उस समय से थोड़ा सा ठीक ठीक नहीं लग रहा है। अब देखते हैं। और मेरा बेटा बेटी तो इतना शैतान है कि दोनों कॉमेडी ही करते रहेगा, कभी कुछ कभी कुछ कॉमेडी करते रहता है हमेशा। ये दोनों तो अभी तक आज सा आज तो अभी तक नहाया भी नहीं है, शाम होने जा रहा है। हम लोग को एक जगह जाना भी है, लेकिन दोनों का नहाना धोआना अभी तक हुआ नहीं है। तो आपसे बात करते करते मैं देखिए मैं आपको बता रही, देखिए मैं पूजा के लिए चढ़ा भी रही हूँ। केराव और खीरा हम लोग में चढ़ाया जाता है भगवान जी को। उसके बाद हम लोग पूजा वूजा कर लिए थे, उसके बाद खाना उना भी खाए हैं।
तो आप देख सकते हैं कि मेरा बाबू मुझे सामने से खड़ा होकर देख रहा था तो मुझे हंसी भी आ रही थी कि वो है ना बहुत बार बार बोलेगा, माँ तुम मेरे लिए व्रत की हो, माँ तुम मेरे लिए व्रत की हो। बहुत खुश होता है। उसको कोई कह देना कि हाँ तुम्हारी मम्मी तुम्हारे लिए पूजा पाठ, उसको बहुत अच्छा लगता है कि मैं पूजा पाठ करूँ। कभी कभी बोलते भी रहेगा, माँ तुम छठ पूजा भी करो, उसको बहुत अच्छा लगता है। मैं जो है ना पूरा सिंदूर उंदूर लगाती हूँ। मैं कल गई थी जब मंदिर में तो वहाँ से सिंदूर वगैरह लगा के आए थे तो वो बहुत खुश हुआ कि तब मम्मी मेरी अच्छी लग रही है। उसको बहुत अच्छा लगता है कि हम पूजा पाठ करते रहते, इसलिए वो मेरे को इधर उधर से देखते रहेगा। अभी देखिए वो अगरबत्ती दे रहा है जलाने के लिए कि माँ अगरबत्ती, वो इतना शैतान है ना कि सुबह उठेगा ना तो एकदम नौ दस बजे तक सुता हुआ रहेगा। उठाते उठाते हम लोग थक जाते, लेकिन उठेगा नहीं। लेकिन पूजा था तो वो भी ऐसे जल्दी जल्दी उठा, भाग के गया। हम बोले कि नहीं लगेगा अगरबत्ती तो हम अगरबत्ती भी नहीं दिखाएंगे, तो बोला नहीं। और मुझे ज़्यादा देर पैर पे बैठा नहीं जा रहा था क्योंकि मैं ट्वेंटी फोर आवर से तो पूरा फास्टिंग में ही थे। इस बार तो ज़्यादा देर का फास्टिंग हो गया, तीस घंटा लगा, जैसे तीस घंटा ही हम लोग सहे होंगे, उतना देर भूखे प्यासे रहे। तो मेरे पैर में है ना लग रहा था कि इतना कमजोरी कमजोरी हो गया है, इतना लग रहा था कि पैर थका थका थका। खाना खाने के बाद भी ऐसे उतना अच्छा लगा नहीं है। और ऊपर से खाना भी आज खा रहे थे तो मेरे भाई लोग के घर में है ना सांप निकला, फ़ोन आया था सुबह सुबह ही कि उनके बगान में कोई सांप निकला है। तो मेरा बाबू गया था लेकिन सांप ऐसे तब तक निकल के भाग गया था, यानी कि बगान में था, घर में नहीं घुसा था। तो वो सांप देखने के लिए गया था। मैं भी सोची कि जाऊंगी, लेकिन फिर मैं इतना थक गई हूँ ना, पा पूजा पाठ करके थक गई थी कि मैं मुझे कहीं जाने का मन भी नहीं किया। और भगवान जी का पूजा भी कर लिए। सु आज काफ़ी टाइम बाद मैं साड़ी में ही, साड़ी पहनना मुझे उतना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन मेरे घर में सब कोई पूजा पाठ में बोलते हैं कि साड़ी पहनना चाहिए। मैं रजरप्पा भी गई थी तो साड़ी पहन के गई थी। ये साड़ी मैं अभी जस्ट ही खरीदी थी उस दिन मंदिर जाने के लिए ही अचानक से, क्योंकि मेरा सारा साड़ी तो जूठा उठा था तो नहीं पहन पाए, और तो नया वाला ये अभी हम खरीदे थे लेटेस्ट में। और बाबा धाम तो मैं चली गई थी, तो बाबा धाम मेरा भाई जो मुझे गिफ्ट दिया था ना रक्षाबंधन में सूट, मैं वही सूट पहनी वहाँ पे जाकर। और ये देखिए पूजा कर रही मैं कर रही हूँ, काफ़ी टाइम भी लग गया था सुबह में पूजा करते करते, इधर उधर करते करते। और खाना वाना भी खा लिए हम। और मैं इतना वॉइस ओवर देते देते मैं कभी कभी चुप हो जाती हूँ क्योंकि मुझे देते देते मैं थक भी जाती हूँ। आज क्योंकि फास्टिंग है ना, इस वजह से मैं ज़्यादा बोल पा रही हूँ, तो थोड़ा थोड़ा थकान भी मुझे हो रहा है। तो हम मेरे ब्लॉग को आप लोग प्यार सपोर्ट हमेशा देते रहिएगा। अब क्या कर सकते हैं, अब vlogging करते हैं तो हर आदमी एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे तो अच्छा लगेगा, इसलिए अपना आप प्यार सपोर्ट मुझे भी दीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे हम एक नए वीडियो में नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए ओके बाय।